आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है Siddhant Agnihotri, Study Glows पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। 90% किताब हमारी कंप्लीट हो गई है दोस्तों, अब बहुत ही कम बचा है और 10 जून तक ये कंप्लीट हो जाएगी। ठीक है, एम लक्ष्मीकांत पूरी कंप्लीट हो जाएगी। तो आज हम दो चैप्टर लेके चलेंगे, 60 और 62। अब आप बोलेंगे सर 61 किधर है? 61 की अगर बात करें तो वो अगले मैं अगले चैप्टर में बताऊंगा, मतलब अगले लेक्चर में बताऊंगा 61 चैप्टर। वो इसलिए दोस्तों ऑफिशियल लैंग्वेज पे वो चैप्टर है, तो मैं कल बताऊंगा उसको, उसका एक अलग लेक्चर लूंगा क्योंकि वो इंपॉर्टेंट है, ये भी इंपॉर्टेंट है, बट ये छोटे छोटे हैं तो इसीलिए मैंने चैप्टर 60 और 62 को कंबाइन कर दिया है। तो हम फटाक से देखेंगे कोऑपरेटिव सोसाइटीज और इसके बाद पब्लिक सर्विसेज। अब पब्लिक सर्विस के बारे में मैं आपको ऑलरेडी बता ही चुका हूं, जब मैं स्टेट सर्विस और यूपीएससी आपको बता रहा था, तो उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। ट्विटर पे मैं आ गया हूं, ये रही मेरी आईडी, हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन करें, जैसे ही लेक्चर अपलोड होता है वैसे ही pdf आ जाती है। सबसे पहले देखते हैं दोस्तों कि कौन से कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट के तहत कोऑपरेटिव सोसाइटी को कॉन्स्टिट्यूशनल स्टेटस मिला है। ध्यान रखिएगा नाइन्टी सेवेंथ, सत्तानवे याद रख लीजिए, सत्तानवे कोऑपरेटिव सोसाइटी। तो नाइन्टी सेवेंथ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट 2011 इसने कॉन्स्टिट्यूशनल स्टेटस दिया है, यानी कि आप कोऑपरेटिव सोसाइटी का महत्व समझ रहे होंगे। वैसे तो directive principle of state policy में दिया ही है, है कि नहीं, कोऑपरेटिव सोसाइटी तो दिया ही है। आर्टिकल 43 बी टू की अगर बात करें, है ना, promotion of cooperative societies article 43 B two, part ninth में भी दिया है ये, पार्ट नाइन्थ बी की बात करें तो उसमें भी है cooperative society article 243 Z H to 243 Z T, और आर्टिकल 19 में तो दिया ही है, ये 191 नहीं है, I am sorry, इसको ये 1 हटा दीजिएगा, ठीक है ना, ये 1 एक्चुअली रेफरेंस पॉइंट है तो वो रेफरेंस पॉइंट भी इसमें लग गया है। आर्टिकल 19 में दिया है, तो article 19 right to form cooperative society, ये मैंने आपको बताया था ना, फंडामेंटल राइट तो है ही, तो इसीलिए कोऑपरेटिव सोसाइटी को संवैधानिक दर्जा दिया। अब ये कोऑपरेटिव सोसाइटी है क्या, आप ये समझ लीजिए, ये कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजंस है। कोऑपरेटिव सोसाइटी फिलहाल आप समझ लीजिए, कोऑपरेट मतलब क्या होता है, साथ, आ, साथ देना, ठीक है, साथ में चलना। सोसाइटी मतलब जब समाज साथ में चलता है, एक दूसरे का साथ देता है। सरकार अगर मदद नहीं कर रहे, कर पा रही है, है ना, कई बार ऐसा होता है कि सरकार जो है दूर दराज नहीं पहुंच पाती, स्टेट गवर्नमेंट गांव में नहीं पहुंच पाती, कुछ ऐसे एरिया है जहां पे पंचायत म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन जो है वो काम नहीं कर पाती, तो यहां पे समाज को भी अधिकार है कि वो एक ग्रुप बना ले। ये पूरा वॉलंटियर होता है, वॉलंटरी इसमें पार्टिसिपेशन होता है, लोग अपना ग्रुप बना लेते हैं।
और उन्हीं सोसाइटी को बोला जाता है कोऑपरेटिव सोसाइटी। लोगों का ग्रुप होता है, क्यों होता है? ताकि दूसरों की मदद की जा सके। समझ रहे हैं? अब इसको मैं आपको एक एग्जांपल के तौर से समझाऊँगा। कोऑपरेटिव सोसाइटी, हालाँकि ये मत समझिएगा कि यहाँ पे लोगों को पूरी छूट होती है, नहीं, अगर संवैधानिक दर्जा है तो आप इतना समझ ही रहे होंगे कि यहाँ पे इनको छूट नहीं है, ये गवर्नमेंट के कंट्रोल में होते हैं, सरकार इनको कंट्रोल करती है। समझ रहे हैं? स्टेट लेजिस्लेचर के पास होता है, विधानसभा के पास होता है ताकत कि कोऑपरेटिव सोसाइटी के लिए रूल्स एंड रेगुलेशन बनाए। इंडिपेंडेंट होती है ये, है ना? लोग जो है वो ग्रुप बनाते हैं, वॉलेंट्री ऑर्गेनाइजेशन है, कोई भी आके इसमें कंट्रीब्यूट कर सकता है, पैसे भी लगते हैं, वो पैसे भी आपको खुद ही देने होंगे। वॉलेंट्री फॉर्मेशन होता है, डेमोक्रेटिक कंट्रोल होता है यहाँ पे, याद रखिएगा। कोऑपरेटिव सोसाइटी के अंदर डेमोक्रेसी होती है, इलेक्शन जो होता है ना बहुत ही फ्री एंड फेयर होता है, कोई भी पॉलिटिकल इंटरफेरेंस नहीं होता है, इकोनॉमिक पार्टिसिपेशन होता है। जो भी कोऑपरेटिव सोसाइटी का मेंबर होगा उसको कुछ पैसा देना ही पड़ेगा, और ऑटोनोमस बॉडी होती है, बट स्टेट के अंडर होती है, सरकार के अंडर होती है ये, ठीक है। अब एग्जाम्पल के तौर पे मैं आपको समझाता हूं, जैसे Amul, Anand milk union limited, Anand एक जगह का नाम है, एक इंसान का नाम नहीं है। अमूल क्या करती है? अमूल एक सोसाइटी है, कोऑपरेटिव सोसाइटी है, वो क्या करती है? अमूल का दूध आपके यहां आता होगा, पैकेट दूध, दही, मक्खन सब आते हैं, आइसक्रीम तक आती है अमूल की। तो कैसे जो लोग दूध बेचते हैं उनकी सोसाइटी है ये बाकायदा, और एक पूरा नेटवर्क है। ये सोसाइटी क्या करती है? जो भी लोग दूध बेचते हैं, जिनके पास गाय पली है, भैंस पली है, उनसे दूध खरीदती है, फिर आपको बेचती है। ये सोसाइटी है, बिल्कुल एक प्लान्ड तरीके से काम करती है। लिज्जत पापड़, लिज्जत पापड़ भी एक कोऑपरेटिव सोसाइटी है, ठीक है। जो औरतें पापड़ बना रही हैं, जो घर में पापड़ बन रहा है या जहाँ से भी पापड़ बन रहा है, कॉन्ट्रैक्ट होते हैं इनके, और बाकायदा वहाँ से पापड़ को लिया जाता है और उसके बाद आपको बेचा जाता है। तो ये सब कोऑपरेटिव सोसाइटी और ऐसे बहुत सारे कोऑपरेटिव सोसाइटी बहुत इंपॉर्टेंट है। आपने देखा कि जैसे मिल्क प्रोडक्शन की बात करें तो भारत नंबर वन है दुनिया में, है ना? क्यों? क्योंकि उसको एक तरीके से कोऑपरेटिव सोसाइटीज कंट्रोल करते हैं, अमूल को कोऑपरेटिव सोसाइटी कंट्रोल करता है, करती है। तो कोऑपरेटिव सोसाइटी को अगर ताकत दी जाए तो समाज का बहुत भला होता है, क्योंकि ये समाज के लिए काम करती है, इसमें इंटरफेरेंस तो होता नहीं है सरकार का, और लोग ही बनाते ना इसे, तो ये बहुत अच्छी बात है। जितना ज्यादा कोऑपरेटिव सोसाइटी हो उतना अच्छा। आप समझ लीजिए, कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजंस की बात करें तो आप कोऑपरेटिव सोसाइटी की डेफिनेशन से ही समझ लीजिए। It is based on voluntary formation, democratic member control, member economic participation and autonomous functioning. ये चार चीजें कोऑपरेटिव सोसाइटी को बता देती हैं। इन चार, ये चार चीजें किसी भी संस्था में है तो अपने आप में ही वो संस्था आगे बढ़ेगी। भाई डेमोक्रेटिक है, मेंबर कंट्रोल जो है डेमोक्रेटिक मेंबर कंट्रोल है, पूरी डेमोक्रेसी है यहाँ पे, एक इंसान के पास ताकत नहीं है, जो भी मेंबर होता है वो डिसीजन लेता है, पूरा यूनानिमस डिसीजन होता है। वॉलेंट्री फॉर्मेशन है, आप चाहें तो आप भी कोऑपरेटिव सोसाइटी से जुड़ सकते हैं। इकोनॉमिक पार्टिसिपेशन है, पैसा समाज से ही पैसा लिया जाता है, और ऑटो, ऑटोनॉमी है यहाँ पे, समझ रहे हैं? तो इसीलिए कोऑपरेटिव सोसाइटी बहुत जरूरी है। फिर अगर हम बात करें कि मेंबर्स कौन-कौन से होते हैं, देखिए यहाँ पे स्टेट लेजिस्लेचर को बोला गया है कि आप जो है वो रूल्स बनाओ।
है ना। तो स्टेट लेजिस्लेचर जो विधानसभा होती है वो रूल्स बनाती है। हालाँकि यहाँ पे एससी, एसटी और वुमेन्स के लिए रिजर्वेशन दिया गया है, ठीक है। पांच साल का टर्म होता है, जो मेंबर्स होते हैं पांच साल का उनका टर्म होता है, ठीक है। तो ये चीज है। उसके बाद दोस्तों अगर हम बात करें कि इसको कब सस्पेंशन, बोर्ड को कब सस्पेंशन किया जा, जा सकता है। कोऑपरेटिव सोसाइटी में बाकायदा बोर्ड होता है जिसमें डायरेक्टर्स होते हैं, ठीक है ना, उसमें मेंबर्स चुने जाते हैं। तो कब इसको सस्पेंड सस्पेंड किया जा सकता है? जब ये अपनी ड्यूटीज को परफॉर्म नहीं कर सके, जब इसमें करप्शन हो, जब ये संविधान के हिसाब से नहीं चल रहे हैं, और जब इलेक्शंस में प्रॉब्लम आ रही है, ये इलेक्शन सही से नहीं कर, कर रहे हैं, यानी कि डेमोक्रेटिक कंट्रोल जो है जो वो छूट रहा है, तब इनको सस्पेंड भी किया जा सकता है और सरकार ले सकती है इनको, सुपर सेशन हो सकता है। और किसी भी मामलों में, ये पांच मामलों के अलावा और किसी भी मामलों में इनको सस्पेंड नहीं किया जा सकता। इनका ऑडिट भी होता है, पैसे कैसे खर्च कर रहे हैं ये लोग, कहां खर्च कर रहे हैं, बाकायदा इनका ऑडिट किया जाता है और ये ऑडिट रिपोर्ट जो है स्टेट लेजिस्लेचर विधानसभा में दी जाती है। बॉडी मीटिंग्स होती हैं, हर छह महीने पे मीटिंग्स होती हैं और ऐसे फॉर्मल और इनफॉर्मल मीटिंग्स भी होती रहती हैं, ठीक है। उसके बाद ये लोग इनकम टैक्स रिटर्न्स भी भरते हैं। अब इनकम टैक्स रिटर्न्स भर रहे हैं तो आप समझ ही सकते हैं कि कितनी ट्रांसपेरेंट बॉडी है। अगर कोई भी बॉडी इनकम टैक्स रिटर्न भर रही है, पॉलिटिकल पार्टीज नहीं भरती हैं, आपका आपको फिर पता चल जाएगा ना क्या कि इन्वेस्टमेंट कहां हुई, आपने कितना सेव किया, तो खुद में ही वो बहुत ट्रांसपेरेंसी है उसमें तो। और अगर इस कोऑपरेटिव सोसाइटी का कोई मेंबर गलत करता है या किसी भी क्राइम में लिप्त पाए गए तो बाकायदा पेनाल्टीज भी हैं। तो ये कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजंस है, आप देख लीजिएगा, मैंने सब बता दिया है। इन जनरल एक बार आप स्क्रीन पे पढ़ लीजिएगा। ये कोऑपरेटिव सोसाइटी बहुत ही छोटा सा चैप्टर है दोस्तों। अब हम पब्लिक सर्विस पे आ जाते हैं। पब्लिक सर्विस को मैं ज्यादा नहीं बताऊंगा क्योंकि मैं ऑलरेडी इस पे लेक्चर ले चुका हूं, ठीक है। ये सिर्फ आपका एक रिवीजन हो जाएगा। पब्लिक सर्विस की बात करें तो आपको पता ही है तीन कैटेगरीज हैं। कौन कौन सी? एक आपकी आती है ऑल इंडिया सर्विस, एक आती है आपकी सेंट्रल सर्विस और एक आती है आपकी स्टेट सर्विस, जाहिर सी बात है, ठीक है। अब ऑल इंडिया सर्विस में क्या क्या आता है? आईएएस, आईपीएस, आईएफएस, सिंपल सी बात है, ठीक है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। फिर उसके बाद पब्लिक सर्विस की बात करें तो आपको पता ही है कि पहले आईसीएस एग्जाम होता था, ये आईएएस का आप लेक्चर देखिएगा यूपीएससी में सब मैंने कवर किया, बाद में इसको आईएएस कर दिया गया। आईपी का जो एग्जाम होता था आजादी के बाद इसको आईपीएस कर दिया गया। ऑल इंडिया सर्विसेज जो होती थी उसमें उसको सेंट्रल गवर्नमेंट के अंदर आ गई वो, ठीक है। और स्टेट सर्विसेज जो होती थी वो भी आजादी के बाद मतलब स्टेट कंट्रोल करेगा उसे, समझ रहे हैं, तो ये चीज है। उसके बाद दोस्तों क्लास की अगर बात करें तो 1974 के बाद से क्लास जो है वो group A, group B, group C, group D, group B, group C, group D आपने अक्सर सुना होगा ना, group A, group B, group C, group D, ये क्या है? ये बेसिकली क्लास का कैटेगराइजेशन है। ग्रुप ए सबसे ऊपर क्लास, हायरार्की में ग्रुप ए सबसे ऊपर, आईएएस आईपीएस होते हैं वो ग्रुप ए में आते हैं, फिर उसके नीचे ग्रुप बी, मैनेजर्स, जो इनको ग्रुप ए को रिपोर्ट करेंगे। ग्रुप सी में क्लर्क्स आ जाते हैं, क्लरिकल काम होता है ग्रुप डी में, जो सबसे नीचे की पोस्ट होती है, प्यून्स, चपरासी आपने सुना होगा वो वाली पोस्ट, खल्लासी, वो सब ग्रुप डी। फिर स्टेट सर्विस की बात करें, अब स्टेट सर्विस की बात करें तो स्टेट गवर्नमेंट के अंडर काम करती है, जाहिर सी बात है, है ना। कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजंस की बात करें तो आप देख लीजिए इसमें क्या है, आर्टिकल 308 से लेकर 314 तक पार्ट 14 में ऑल इंडिया सर्विस के बारे में, मतलब ये पब्लिक सर्विसेज के बारे में बताया है। तो आर्टिकल 309 कहता है कि रिक्रूटमेंट और सर्विस कंडीशंस क्या होगी। देखिए स्टेट लेजिस्लेचर और पार्लियामेंट, ठीक है, ऑल इंडिया सर्विस ये पार्लियामेंट के पास ताकत है, मैंने बताया था ना, पार्लियामेंट के पास ताकत है कि ऑल इंडिया सर्विस को क्रिएट कर सके वो, ठीक है, सीटें बढ़ा सके या कोई नई सर्विस क्रिएट कर सके, ये पार्लियामेंट के पास ताकत है। उसके बाद स्टेट लेजिस्लेचर भी जो स्टेट सर्विसेज है उनके लिए स्टेट लेजिस्लेचर है, स्टेट जो है वो स्टेट लेजिस्लेचर है, सेंट्रल जो है वो पार्लियामेंट उसको कंट्रोल करेगा, और ऑल इंडिया सर्विस में भी पार्लियामेंट का ही अपर हैंड रहेगा। समझ रहे हैं। टेन्योर ऑफ सर्विस क्या होता है, आर्टिकल 310, जितनी भी सिविल पोस्ट हैं, मिलिट्री पोस्ट है, आपने सुना होगा ना सरकारी जॉब करो भैया बहुत सिक्योर होती है, बिल्कुल सिक्योर होती है। प्लेजर ऑफ द प्रेसिडेंट, जब तक प्रेसिडेंट नहीं हटाएगा तब तक आप, या जब आप रिटायर नहीं हो जाते तब तक आप करिए, अंटिल एंड अनलेस आपने बहुत बड़ा अपराध ना कर दिया हो। सिविल सर्वेंट को पूरी प्रोटेक्शन मिलती है, अगर बहुत बड़ा अपराध नहीं हो तब तक सिविल सर्वेंट्स को हटाया नहीं जा सकता, ठीक है, समझ गए। ऑल इंडिया सर्विस में आर्टिकल 312 में प्रोविजंस है कि कैसे ऑल इंडिया सर्विस को बनाया जाएगा। पार्लियामेंट के पास ही पूरी ताकत है यहाँ पे, ठीक है, लोकसभा राज्यसभा के पास पूरा ताकत है, ओके। तो ये लेक्चर था दोस्तों, एक बार आप स्क्रीन पे पढ़ लीजिएगा, कोई दिक्कत नहीं, बहुत ही आसान चैप्टर, बहुत ही छोटे छोटे चैप्टर है, दो दो तीन तीन पेज के चैप्टर है दोस्तों। मैंने बताया ना 90% किताब खत्म हो गई है, अब कितने चैप्टर बचे हैं, 59, मतलब हम ये 60 62 कर रहे हैं तो ये कितने 15 चैप्टर बचे हैं अभी, तो 15 चैप्टर फटाक से खत्म हो जाएंगे, है ना। कुछ चैप्टर इसमें बड़े हैं, उसको हम उसकी हम विस्तार से बात करेंगे, पार्ट्स में बात करेंगे जैसे मैं हमेशा करता हूं। तो ये लेक्चर था, खुश रहिए, पढ़ते रहिए। This is Siddhant Agnihotri signing off.